अब आज पाउसेक आपके सामने सरीयू के तट से हमारे ये स्पेशल बोलचन लेके ये सरीयू का किनारा है जहाँ पर शाम को भव्वे आरती होती है लेकिन देखिए दिन के शुरुआत यहाँ पर कैसी होती है मैं आपको कुछ तस्वीरे अपने पीछे दिखा देती हूँ यहाँ पर अविरल सरीयू की बहती हुई धारा है अभी हाली में यहाँ पर धाई लाग क्यूसिक पानी छोड़ा गया है जिसके चलते जलसर और बढ़ गया है और इसका जो प्रवा है सरीयू नदी का ये और ते हैं पहले आच्मन करते हैं डुक्की लगाते हैं उसके बाद शंकर भगवान को जल चड़ाते हैं सरीयू माता को प्रणाम करते हैं तो इस अंदाज में कुछ यहां की सुबा होती है कई बार यहाँ पे कुछ भक्त भी गीत गुन-गुनाते हुए दिखाई देते हैं धिखाईकी जो योजना है सरीयू के लिए वो क्रूसचलाने की हैं घंजा की तर्ष पर सरीयू में भी क्रूसद चलाये जाएगा भविश्य में जो आयोद्या की तस्वीर है वो कैसी रहने वाली में उसका एक हिस्था है तो सרीयू पर जो सुबह का all कुछ इस अंदाज में आयोध्या नगरी सुप्रभात कहती है सर्यू के किनारे से लेकिन बात आयोध्या की की जाए तो जबरदस तरीके से तैयारी चल रही है अगस्त का महीना शुरू हो चुका है भोले शंकर का ये महीना है सावन का जो है सोमवार भी आने वाला है अंतिन स प्रधानमंत्री की सुरक्षा का जिम्मा पूरी तरीके से अब स्पीजी के हवाले होगा टीम यहाँ पर आज पहुँचने वाली है प्रधानमंत्री मोधी के लिए हम आपको बता दें कि तीन लेयर की सिक्योरिटी बनाई गई है है कर दो बाला है कि तीन लेखा लेके से हाँ करदाए रेका रेका यहाँ कर दो कि तीन ले रहाँ करदा वपका दो में दो वाले है कि तो अ हाँ हुआ हुआ है कि अगर सुरक्षा की बात करें तो युद्धा में सुरक्षा के खास बंदोबस किये गए हैं हम इस वक्त नया घाट चौराये पर मौजूद हैं और हम आपको अगर तश्मीरे दिखाएं तो देखें जो भी यहां पर पहले जिस किसी को भी अगर इंट्री तब मिल रही है ज उसके बाद ही उसे इंट्री सहर के भीतर दी जा रही है यह नया घाट चौराहा है और एक मुख चौराहा है यानि जब आप कहीं से भी चाहें लखनौव से आएंगे किसी और दूसरे जिली से आएंगे हाईवे के रास्ते से आएंगे तो यह जो रास्ता है यहां जरूर इसी से आपको अंदर होकर गुजरना पड़ेगा हन्मान गड़ी राम लेला सब कुछ इसी तरफ है इस रास्ते से ही और यहां पर सुरक्षा के बंदोबस आप देखे हर तरफ यानि पूरे रास्ते को बैरिकेटिंग की गई है कि यह एक रास्ता खोला गया है यानि कि यह सिंगल रोब बना दिया गया है यहां पर एक रास्ता खोला गया है उसी से लोग आते हैं जाते हैं और इस वक्त शुरक्षा इंतिजाम यह है कि किसी को भी बिना आईडी कार्ड के यहां इंट्री नहीं दी जा रही है SPG की बात अगर हम करें तो SPG की कुछ जो वो सिक्यूरिटी परसनल्स हैं वो कल पहुंचे हैं आयोध्या पहुंचे हैं और वो फिलाल एक उन्हें होटल में रोका गया है लेकिन जो अफसर हैं वो आज कुछ आएंगे और कुछ दो तारिक आएंगे उसके बाद जो लोकल पुलिस है उनके साथ एक बैटक होनी है और फिर यह होना है कि किस तरीके से आयोध्या में सुरक्षा के इंतिजाम रहेंगे क्योंकि प्राइम मिनिस्टर की सिक्यूरिटी देखिए अगर हम बात करें तो थ्री लियर सिक्यूरिटी है SPG कवर है तो उनके अपने प्रोटोक हर किसी की चेकिंग की जा रही है हमें और आपको भी इस पूरे प्रोसस से होकर गुजरना पड़ता है लेकिन पांच अगस्त के लिए हाई अलर्ट है आज से SPG की टीमें आ रही है आप बने रही है हमारे साथ आगे भी हम आपसे अपडेट लेंगे लेकिन फिलाल लखनव की बात करें तो वहां आप कैसे वीकेंड लॉगडाउन का असर देख रहे हैं और सबसे अहम बात ये कि अब वरिष्ट रधिकारियों के सुरक्षा एजंसियों के दौरे शुरू हो गए हैं तो क्या आज भी कोई लखनव से आयो ध्याने वाला है असर देख सकते हैं कि डिवाइडर के दूसरे तरफ की रोड को बंद कर दिया गया है ब्लॉक कर दिया गया है और अब एक ही रोड है जिसको चालू रखा गया है यह व्यवस्था शहर में कई जगा पर की गई है खास सोर से जो प्रमुख छेतर हैं वहाँ पर इसके अलावा जो अवश्यक सेवाओं से जुड़े लोग हैं सिर्फ उनको बाहर आने की अनुमती है बाकि किसी को भी बाहर आने की अनुमती नहीं दी गई है सिर्फ राखी की और मिठाई की जो दुकाने हैं उनको छूट दी गई है क्योंकि सोमवार को रक्षा बंधन का त्योहार है इस बात को द्यान में रखकर इन दुकानों को अनुमती दी गई है कि वो खुल सकती है यहां तक बात करेंगे मुव्मेंट की तो निश्यत रूप में आयोजन का समय बिल्कुल करीब आ गया है कल दो तारीकों मुख्यमंत्री का दौरा पहले से प्रस्तावित आयोध्या का इससे पहले संभव है कि आज भी किसी मंत्री का वहां पर अचानक दौरा बने फिलहाल कोई तैश हड्यूल ऐसा नहीं अभी दिया गया है लेकिन लगातार जो शासन के वरिष्ट अधिकारी है जिया शैलेश विल्कुल तैयारी जबरदस्त है और लखनम में भी आप बता रहें किस तरह वीकेंड लॉक्डाउन के शुरुआत हो चुकी है और लगातार आयोध्या में भी दौरे जो है वो शुरू हो गए है सुरक्षा ए लगाता हुआ नजर आ जाता है तो आई आपको सुनाते हैं कुछ ऐसे ही भक्ति से सराबोर सुरीला संगित स्वागत है आयोध्या नगरी से आप सभी का मैं हूँ आपके साथ तास्था कोशे कितनी जबरदस तैयारी चल रही है भूमी पूजन की तारीक जैसे जैसे खरीब आ रही है सरीयू के के नारे एक अलगी रंग जमा हुआ है इतना ही नहीं आयोध्या में आप किसी भी कोने में चले जाएं सिया राम के भजन आपके कानों में गुंजायमान हो जाएंगे और आज हमारे साथ खास्तोर पर भोजपूरी गायक अबनीश पांडे जी हैं उनका पूरा ग्रुप है तो आज हमें ये बताएंगे भजन के माध्यम से कि आवद में किस तरह का रंग चड़ और कुछ इस बहाने राम भजन हो जाएं सावन का महीना चल रहा है बोले शंकर को याद किया जाए इसके अलावा हनुमान जी है श्री राम से जुड़े हुए बहुत संदर्भ हमें मिलते हैं तो भजनों से अच्छा उनको याद करने का सुनने का इस मौके से बहतर और क्य सजादो यवधि को गुल सनिसा मेरे स्री राम आए हैं राम आए है मेरे स्री राम आए है लगे कुटिया भी दुलहंसी लगे आवधि भी दुलहंसी मेरे स्री राम आए है लगे आवधे बिदुल हनसी खुबसूरत लाइटिंग और ये खुबसूरत नजारा देखकर इस मनमोहग दृष्टे को लोग हमेशा हमेशा के लिए अपने कैमरों में खैद करके यहां से जाना चाहते हैं हमारे समधाता अनुभव शुकला हमारे साथ लगाता जुड़े हुए हैं अनुभव दिन रात काम चल रहा है चमकाने का सुरक्षा के लिहाज से भी पुलिस पूरी तरह से चौकस है तो ऐसे में रास्तों में रूट्स में लोगों को दिक्कत ना हो तो रात में किस तरह सिक्योरिटी अरेंजमेंट्स रहते हैं क्या लोगों के लिए रास्ता खोला जाता है, वीकेंड लॉगडाउन है, तो किस तरह का अरेंजमेंट फिलाल आप देख पा रहें? काली जो है उत्रपदेश के अपर मुख सचेवगरी, अवनीश अवस्ती आयते, एडीजी लाइन ओर आयते, डीजी इंटेलिजेंस आयते, तो इतने सीनियर जो अफसर हैं, वो पहुंचे थे, उन्होंने एक बैटक भी की है, उसमें डीम भी शामिल थे, एसस्पी भी जो हैं अयुद्या के वो शामिल थे और तमाम जो पुलिस अफसर हैं, आसा जो एक अलर्ट मिला था, जो एक इंपुट मिला था रौ से, उसके बाद अयुद्या ही नहीं है, अयुद्या में तो सुरक्षा की इंतिजान है ही, इसके अलावा जो आसपास के बॉर्डर हम कहें तो ड निगरानी रख रहे हैं, कि ऐसा तो नहीं कि उनके जिले से कहीं कोई इस तरह की अनोनी घटना करने की कोई तयारी में हो, तो इसको सरकार ने देखे, बहुत बड़ा एक तो कारिक्रम है, और जब प्राइमिनिस्टर की विजिट है, तो ऐसे में से कुर्टी में कहीं कोई खलचल पर पॉलिस की नजर बनी हुई है, चप्पे चप्पे पर चेकिंग है, रूट्स का ध्यान रखा जा रहा है, और जब प्रधान मंत्री मोधी यहां पर आएं और आगसे पूरी तरह उनकी सुरक्षा की जिम्मेदारी है, वो SPG पर होगी, अनुबव और शालेश आपको बताते हैं, राम जन घूमी जाने से पहले, मतलब राम लला के दर्शन से पहले, हनुमान गड़ी में जाकर हनुमान जी के दर्शन करना जरूरी होता है, तो आईए हम आपको बताते हैं कि क्या कनेक्शन है आखर दोनों के बीच में, जो भी भक्त यहां पर आता है वो पहले हनुमान गड़ी दर्शन करता है, और उसके बात करता है राम लला के दर्शन, हमने जब बात की हनुमान गड़ी के मुख्य पुजारी राजुदास जी से, उन्होंने इस बात को विस्तार से समझाया हनुमान गड़ी का क्या संबंध है प्रभू श्री राम से ये किसी से छुपा नहीं है, लेकिन किस तरीके से श्री राम के सबसे प्रियानन भक्त हनुमान जी रहे, इस पर हम बात करेंगे हनुमान गड़ी के महन राजुदास जी से, जिस तरीके से राम लला जाने से पहले सबी लोग हनुमान गड़ी आते हैं, हनुमान जी प्रिभक्त रहे, अनन्य भक्त रहे, लेकिन क्या संबंध और है, क्या वज़े इसके पीछे हैं। कहा जाता है कि गोश्वामी तुलसिदाजी महराज ने लिखा है रामशेत मानस में, कि अजर अमर गुन निरुसुत हो माता सीता जी जगत जन्दी जगदंबा, जब राच्छसों के बीच में लंका में थी, तो उस समय में हनमान जी महराज, जब भगवान सीराम माता सीता जी को ढूंड रही थी, ढूंड रहे थे, खोज रहे थे, तो हनमान जी महराज लंका पहुंचे, तो लंका जब पहुंचे हनमान जी महराज, तो माता सीता जी को अपार खुशी हुआ इतमा मातासिटा जी को वा कि माता सिटा जी ने उसी समय में वर्दान लिए था कि अजर अमर गुन निदुसुत हो अजरता का अमरता का पुत्र्वत का असिरवाद दिया था हनुआ जी को इसके नाते भगवान सिर्राम के मानसपुत्र हनमान जी महराज हैं कहा जाता है कि अध्या में कि राम दुवारे तुम रखवारे होत नाग्या बिनपैसारे भगवान सिर्राम के अनन्भक्त हनमान जी महराज जो सदैव आप भक्त और भगवान की बीच की रिष्टा और ए इतना समर्पन की भावना थी कि किसी भी भक्त का ऐसा भगवान के प्रती भावना नहीं रहा है इसके नाते हनमान जी महाराज यहाँ पर जिस जगह पे हम लोग मौजूद हैं राम जनम भूम के मुख द्वार पे हनमान जी महाराज का किला है और हनमान जी जब माता सीता जी किसी भी आप मतं मंदिर में जाएंगे तो ठाकुर जिके च्रन में हनमान जी बैठे मिलें लेकिन भगवान सिरराम मर्यादा पूरसूत्तम भी कहे जाते हैं इसके नाते मर्यादा का उन्होंने पाल पालन किया आप देखेंगे कि हनुमान जी यहां राजा करूप में आगे बैठे हैं और पीछे भगवान से राम सब परिवार आशिरवाद देते हुए यहां पर मिलेंगे। तो यह आपने जाना राम लला और हनुमान गड़ी के बीच का कनेक्शन मतलब अगर राम लला की दर्शन करने हैं तो सबसे पहले हनुमान गड़ी जाकर मत्था टिकना जरूरी होता है। एक चोटे से ब्रेक के लिए रुक रहे हैं। जल्द होंगे हाज़र कई मत्चाई। इस बार 22 किलो चांदी की हीट इंडियन गुलियन ज्वेलर्स की लखनव में हैं उसकी तरफ से दान की जा रही है। और भी आपको बताते हैं कि कौन-कौन भग किस तरह से अपनी श्रद्धा के मताबिक राम लला के एक हजाने में दान कर रहा है। इस एक क्रम में 22 किलो चांदी की इट राम लला के भूमी पूजन के मद्दे नजर दान की गई है। और कल भी आपको बता दे 10 किलो चांदी दान में मिली बस्ती के हरईया विधायक अजय सिंग ने भी अपने परिवार की तरफ से 15 किलो 300 ग्राम चांदी की श्रिला भगवान राम लला को दान की है। उन्होंने श्री राम जन्म भूमी तीर्थ शेत्र ट्रस्ट के अध्यक्ष महंत मृत्य गोपाल दास को उनके आवास मणी राम दास शाबनी पढ़ जाकर 15 किलो 300 ग्राम चांदी की इट राम लला को समर्पित की है। तो देखा आपने किस तरह से भक्त अपनी अपनी श्रद्धा के हिसाब से राम लला के लिए दान कर रहे हैं। तो आपको बता दें किस तरह से जो भक्त हैं अपनी अपनी श्रद्धा के मुताबिक दान कर रहे हैं। लेकिन दूसरी तरफ जब पांच अगस की तारीक आएगी भूमी पूजन हो जाएगा तो राम भक्तों को प्रसाद के रूप में क्या बाटेगा। इसके लिए तीर्थ जो है तीर्थ ट्रस्ट एक लाख लड़ू तयार करवा रहा है। आपको दिखाते हैं डिटेल रूपोर्ट। आयुद्या में राम लला के मंदिर का शुभारम होने में अब गिंते के दिन बाकी रहे गए हैं। बरसो बाद आई इस मंगल वेला की वज़ा से अवत पुरिवे उस्सो का महौल है। इस उस्सो के औसर पर इन दिनों अयुद्या में लड़ू बनाने का काम तेज हो गया है। दरसल राम मंदिर के भूमी पूजन और शिला नयास के मौके पर कारक्रम में शामिल महमानों को बाटने के लिए महाप्रसाद तयार किया जा रहा है। जिसके लिए राम जन भूमी तिर्शेत्र ट्रस्ट में विशेश कारिगरों को एक लाग 11,000 लड़ू बनाने का ओडर दिया है। वो थाल में सज के जाएगा, ऐसे डबबा में नहीं जाएगा, वो थाल में सजा के जाएगा। वो थाल में भर के जाएगा, सभी सामग्रिय पुष्टक है और परशाद का डबबा रहेगा। और बाकी जितने भक्त जन हैं, सिक्रूटिव कह रहे के लोग आएंगे, सारे लोगों को एक जोला दिया जाएगा। जोला में परशाद का लड़ू का डबबा रहेगा एक, और उसमें अजोध्या पर भगवान बाबा जी एक पुष्टक लिखे हैं जो है, एक है बड़े बाबा देवराहा बाबा जी महाराज भाविस्वानी जो किये थे 1990 में, कि भगवान नाम का मंदिर यहीं बनेगा, से वैदिक विद्वानों के साथ पूजा अर्चना करके राम मंदिर की अधार शीला रखेंगे, जिसके बाद मंदिर के भूमी पूजन का प्रसाद अयोध्या से देशपर के तमाम हिस्सों में भेजा जाएगा, सिर्फ काशी मतुरा ही नहीं, बलकि चारो धामों के अलाव हर धर्व इस्थल पर प्रभू राम का मा प्रसाद भीजा जाएगा, लोगों को जो प्रसाद वाठा जाएगा, वो एक जोले में होगा, जिसमें एक पुस्तत भी होगी देखिए ये लड़ू जो तयार हो रहा है, भगवान रामलला को भोग लगने के लिए, और अयोध्या में चुकी भगवान रामलला के जन्म भूम पर भव मंदिर निर्माड का मार्गर पसस्त होने जा रहा है, और यहाँ पर पांच अकस्तो जो भूम पूजन होगा, उसम साथ जो यहां के मठ मंदिर है, ऐसे साथ हजार मठ मंदिर हैं, जिसमें भगवान राम विराजमान होते हैं माता जानकी के साथ, तो उन सब के मठ मंदिरों में परम पूज हंस देवराहा बाबा के माध्यम से यह प्रशाद जो है उनक तक पहुचने वाला है, इस्टील के वर्तनों में, इस्टील के डिब्बे में, पैक होकर कोई 20 लड्डू का कोई पैकिंग है, कोई 11 लड्डू का पैकिंग, कोई 5 लड्डू का, तो इस प्रकार से पैक करके इंको बित्रिक करने की जिम्मेदारी ली है यहां पर लोगों ने, और यह मडी राम दाजी की चाव में 500 लोग ही शामिल होंगे, लेकिन ट्रस्ट इस आउसर पर एक लाग से जादा लड्डू बनवा रहा है, ताकि राम लला के जादा से जादा भक्तों तक भगवान का प्रसाद पहुच सके, आयोध्या से ब्यूर रिपोर्ट, एबिपी गंगा तो जबर्दस तरीके से तैयारी चल रही है महाप्रसाद को तैयार कराने की, और जिस दिन भूमी पूजन हो जाएगा, भक्तियां से खाली हात नहीं जाएंगे, राम जन में भूमी पर तो आएंगे ही, दर्शन तो मिलेंगे ही, और उसके साथ-साथ मिलेगा महाप्रसाद जो ना सिर्फ यहां भक्तों को, बलकि साथ ही साथ उन तमाम बड़े मठों को, मंदिरों को भीजा जाएगा, देश भर की तीर स्थलों पर भी यहां से प्रसाद भीजा जाएगा, तो इस खास पेशकश में फलाल इतना ही, लेकिन कहीं मत जाएगा, क्योंकि सुबा ठीक 11 बज़े आये, उद्ध्या से सतरंगी रिपोर्ट लेकर, मैं एक बार फिर से आपके सामने आऊंगी, लेकिन अब वक्त हो गया है, पहाड सो जोड़ी खबरे जानने का, सीधे आपको स्टूडियो लिए चलते हैं, पहाड प्रभाद के लिए सहयोगी, कौशल सेच के पास. कौशने उबरे इसारी के लिएा, प्रदे कहीर ने है, प्रभाद के लिए सत्वा है, पास जोड़रे बाबरे घस आपके लिए लिए हो गाँ काुलस हम्हारे बार्वाने है, जो जोड़रे भाहईंगी, लेके लिए समया हैमें, खुकराूणे मैं थावाजने लिए हु़र